नमस्कार, तो आज हम डिस्कस करेंगे HP GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखो, अभी clerk secretariat post code 962 का पेपर तो हो चुका है। अब जैसा पेपर हुआ वो तो हो गया, चाहे किसी का अच्छा हुआ चाहे किसी का बुरा हुआ, तो उसको भूल जाना चाहिए, क्योंकि पेपर उसी का नाम है। अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आते हैं, टफ आते हैं, आसान आते हैं, नर्वसनेस होती है, बहुत चीज़ें होती हैं पेपर में। तो वो चीज़ हो गई है, अब उसको चेंज नहीं किया जा सकता। हम चेंज कर सकते हैं जो आगे आने वाला है। तो आगे आने वाले एग्ज़ाम के लिए आपको तैयार रहना है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि पेपर टफ आ रहा है, पेपर टफ नहीं आ रहा है। अगर आपने तैयारी अच्छे से की होगी ना तो पेपर कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। एक तो आपकी प्रैक्टिस कम हो सकती है, दूसरा क्या हो सकता है कि आपने पढ़ा कम लेवल का था, आपने आसान क्वेश्चन ज़्यादा पढ़े थे, टफ क्वेश्चन कम पढ़े थे। अगर हम टफ क्वेश्चन ज़्यादा पढ़ेंगे और आसान क्वेश्चन कम पढ़ेंगे, या फिर हमने जो HPSSC की प्रीवियस वीडियोज़ जो है वो कवर कर ली है ना, तो वहाँ से आप देख लेना कि कितनी हेल्प आपको मिली है। अभी हम थोड़ा सा लेवल इंक्रीज़ करेंगे। आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि आप किस तरह के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और एक एक क्वेश्चन से आपके बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं। तो ये सेशन अगर आपकी हेल्प मिलती है, अगर आप आगे इसको इनिशिएट करते हैं, अगर आप अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं तो डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। अदरवाइज़ वही ट्रेडिशनल आपको चाहिए HPSSC के पेपर, तो वो भी हम डिस्कस कर लेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हर एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं, तो डेफिनेटली जो है HPSSC के साथ आने वाले नायब तहसीलदार एग्जाम में आपको हेल्प मिलेगी, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के एग्जाम में हेल्प मिलेगी। अब क्वेश्चंस जो हैं हमारे पास दोनों लैंग्वेजेस में हैं, हिंदी में भी हैं, इंग्लिश में भी हैं। पहले इंग्लिश में देखेंगे और हिंदी में मैं आपको समझा के कर दूंगा, पता चल जाएगा। पहले बोलते हैं क्वेश्चन में, in which year Swiss envoy W P Blaser put up a sign board which formally and officially declared Khajjiar as mini Switzerland. तो आप समझ गए होंगे क्वेश्चन में क्या बोलते हैं। क्वेश्चन में बोलते हैं कि स्विट्जरलैंड के राजदूत डब्ल्यू टी डब्ल्यू पी ब्लेजर ने किस वर्ष एक साइन बोर्ड स्थापित कर खजियार को आधिकारिक तौर पर मिनी स्विट्जरलैंड का नाम दिया था। तो ये कौन से ईयर की बात हो रही है? ये बात हो रही है 1992 ईयर की। 1992 7 जुलाई को जो था ये हुआ था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। पहले आप यहाँ से एक क्वेश्चन क्लियर कीजिए कि 7 जुलाई 1992 को हुआ था। दूसरा क्वेश्चन आप क्लियर कीजिए कि ये जो एनवाय थे, राजदूत थे, इनका नाम था डब्ल्यू पी ब्लेजर। तो अगर अगले एग्जाम में आपसे नाम पूछा जाता है एनवाय का, तो वो डब्ल्यू पी ब्लेजर आपने ध्यान रखना है। और स्विट्ज़रलैंड के राजदूत थे ये, आपने ध्यान रखना है कि खजियार को जो है वो मिनी मिनी स्विट्ज़रलैंड भी जो है वो कहा जाता है। तो इन्होंने जो था खजियार को मिनी स्विट्ज़रलैंड का दर्जा भी दिया था, ये भी ध्यान रखना है। ये पता चल रहा है आपको कि तीन क्वेश्चन आपके यहाँ से क्लियर हो गए। और जो लेक है चंबा में वो भी एक खजियार झील है, तो वो भी आपने ध्यान रखना है, खजियार झील है। ये पूरे वर्ल्ड की अगर हम बात करें तो ये वन सिक्सटी सिक्स साइट है, एक सौ छियासठवें नंबर की साइट है, जिसको जो है वो मिनी स्विट्ज़रलैंड का दर्जा दिया गया है।
चंबा में आप क्या ध्यान रखिए, चंबा में जो है लेक्स भी हैं। चंबा में एक तो खजियार झील है, खजियार जगह का नाम है, खजियार को मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है। चंबा में घटासरू झील आती है, चंबा में लामा डल झील आती है, चंबा में मणिमहेश झील आती है, चंबा में चमेरा झील आती है और चंबा में महाकाली झील आती है। चंबा की जो चमेरा झील है वो कौन सी नदी के ऊपर बनी हुई है? तो ये रावी नदी के ऊपर जो है वो बनी हुई है, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, question number two. Question number two में क्या बोलते हैं? बोलते हैं which match list one and two. तो ये कुछ लिस्ट दी गई है, ये आपको मैच करनी है। यहाँ पर दिया गया है क्यारदून घाटी, यहाँ पर दिया गया है बलाह घाटी, बला घाटी और कांगड़ा वैली और बड़ा भंगाल वैली। तो यहाँ पर अब मैच करना है कि कौन सी कहाँ पर स्थित है, किसके बीच में स्थित है। सबसे पहले हम क्यारदादून घाटी की बात करते हैं। तो क्यारदादून घाटी आप क्या पढ़ते हैं, ये कहाँ पर स्थित है? ये सिरमौर के आसपास कहीं पर स्थित है और इसको पोंटा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। तो अभी आप यहाँ पर सिरमौर से मिलता जुलता जो है वो कुछ ढूंढने की कोशिश कीजिए। तो आपको पता है मारकंडा जो है, मारकंडा एक नदी भी है जो सिरमौर में बहती है और धराती रेंज जो है ये भी सिरमौर के आसपास कहीं पर लगती है। तो आप पहले के साथ क्यारदून घाटी के साथ ऑप्शन बी को जो है वो मैच कर सकते हैं। दूसरा बलाह घाटी, आपको पता है मंडी में पड़ती है, मंडी की सबसे फर्टाइल वैली इसको कहा जाता है। तो अब मंडी के साथ आप क्या लिंक कर सकते हैं? धौलाधार तो मंडी के साथ लिंक नहीं होगा, तो ये दो ऑप्शन आपके ए और डी कैंसिल हो जाते हैं और बचता है आपके पास एक ही ऑप्शन, वो है सी ऑप्शन, शिमला रिज और शिवालिक हिल्स के बीच में ये पड़ती है। तो इसको आप सी के साथ जो है वो लिंक कर दीजिए। उसके बाद आपके पास कांगड़ा वैली आता है। तो कांगड़ा वैली का किस तरह से फंडा है? कांगड़ा वैली का फंडा ये है कि ये धौलाधार के बीच में पड़ती है, ये तो आपको पता है। अब दो, दोनों के दोनों ऑप्शन में धौलाधार है, तो आप चौथा ऑप्शन स्विच कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा डाउट हो रहा है। आप बड़ा भंगाल वैली देख सकते हैं। तो बड़ा भंगाल आपको पता है ये पड़ती है धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में, तो इसके साथ आप डी कर दीजिए कर दीजिए और अभी आपके पास एक ही ऑप्शन बच गया है, वो है आपके पास ऑप्शन ए, वो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो B C A D, B C A D अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो गया। अब हर एक क्वेश्चन के बारे में आपको डिटेल से पता चल गया कि कांगड़ा वैली, बल्ह वैली और क्यारदून घाटी, बड़ा भंगाल वैली, इनके बारे में क्या क्या आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, question number three. Question number three में बोलते हैं which of the following Himalayan zone has the highest thirty six plus minus percentage of total geographical area. बोलते हैं कि निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश के कुल भूभाग का सर्वाधिक छत्तीस प्लस माइनस प्रतिशत जो है वो किस हिमालय क्षेत्र में आता है? तो ये आता है ट्रांसगिरी हिमालय क्षेत्र में। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ट्रांस हिमालय क्षेत्र में जो है ये आता है ट्रांस हिमालय क्षेत्र, ऑप्शन ए आपने ध्यान रखना है सबसे पहले। अब ये जो आपका ट्रांस हिमालय रेंजेस हैं इसमें इंडिया का कौन कौन सा क्षेत्र आता है? तो इसमें इंडिया का एक तो हिमाचल प्रदेश का क्षेत्र कवर आ जाता है जो थर्टी सिक्स प्लस माइनस प्रतिशत है, और दूसरा आपने ध्यान रखना है कि झांस्कर रेंज आपकी और लद्दाख रेंज आपकी, लद्दाख के साथ साथ कराकोरम रेंज आपकी, तो ये कराकोरम से झांस्कर, लद्दाख, हिमाचल होते हुए जो है वो क्रॉस करता है, ये आप ध्यान रखिए।
और क्वेश्चन में से क्वेश्चन क्वेश्चन इस तरह से निकालना है कि झांस्कर रेंज जो है वो कौन से रीजन में आती है, तो ये ट्रांस हिमालय क्षेत्र में आती है, ये भी क्वेश्चन बनता है। दूसरा आप ध्यान रख सकते हैं कि झांस्कर जो आपकी रेंज है वो स्पीति और किन्नौर को जो है वो तिब्बत से अलग करती है, ये भी एक आसान सा क्वेश्चन यहाँ से बनता है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, फोर में बोलते हैं चोला डोरा निम्न में से किस जनजाति का पारंपरिक परिधान है, यानी कि चोला और डोरा जो है वो कौन सी जनजाति के जो है ये ड्रेसेज आती हैं, कौन से जनजाति के हैं। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें तो फोर का ऑप्शन सी गद्दी जो है वो सही आंसर होगा। अब गद्दी ट्राइब के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अगर देखो गद्दी ट्राइब के बारे में बात करें तो गद्दीज का आपने क्या ध्यान रखना है, गद्दीज का आपने ध्यान रखना है कि ये मुख्य रूप से कहाँ पर पाए जाते हैं, ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं आपके कांगड़ा और चंबा रीजन में। कांगड़ा और चंबा क्षेत्र में तो गद्दी जाते हैं। और अगर हम गद्दी ट्राइब्स का फेस्टिवल, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल इनका जानें तो एक नवाला फेस्टिवल होता है जो भगवान शिव को डेडिकेटेड होता है, ये इनमें बहुत माना जाता है। और इनके मैरिज के टाइप हम डिस्कस करें अगर तो झिंड फुक और बराड़ फुक इनके बीच में मैरिज का टाइप है। झंझारा एक मैरिज का टाइप है इनके पास। ये एलोपमेंट है, ये इनके भगा कर की जाने वाली शादी है, ये जो झंझारा है। और घर जवांतरी हो गया, बट्टा सट्टा हो गया, दानपुन हो गया। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए मान लो कि इनके बीच में दानपुन जो है वो मैरिज का टाइप है, वो किस तरह की मैरिज है। दानपुन एक बहुत ही कॉमन टाइप की मैरिज होती है, वो भी आपने ध्यान रखना है। तो ये हमने ज़्यादा डिस्कस नहीं किया, मैरिज के टाइप डिस्कस किए, इनका फेस्टिवल डिस्कस किया और इनका रीजन डिस्कस किया कि कहाँ पर ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं। बस यही साथ में ध्यान भी रखना है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव है match list one and two and select the correct answer from the code. तो बोलते हैं यहाँ पर कुछ ट्राइब्स दी गई हैं, इनके कुछ मैरिज के टाइप दिए गए हैं। सोआंगलास दिया गया है, गद्दी दिया गया है, खम्पा दिया गया है, पंगवाल दिया गया है। इनके पीठचुक दिया गया है और फख्तुन दिया गया है, झंझारा दिया गया है, रुस्ताते ब्याह दिया गया है। सबसे पहले आप क्या टिक करेंगे, आप झंझारा को देखकर सब, सबसे पहले इसको गद्दीज के साथ मैच कर देंगे, तो ऑप्शन दूसरा जो है ऑप्शन सी के साथ मैच कर जाता है। अगर हम बात करें उसके बाद सबसे पहला ऑप्शन इनके सुआंगला के बारे में, तो सुआंगलास के बीच में रुस्ता ते ब्याह जो है वो ठीक आता है, वो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। सुआंगलास के बीच में क्या आता है, रुस्ता ते ब्याह, ऑप्शन डी सही आंसर है। आगे दिया गया है आपके पास खम्पा, तो खम्पा में कौन सा सही आंसर आ जाएगा। अगर हम खम्पा में बात करें, देखो खम्पा में जो है वो सही आंसर आ जाएगा आपका फख्तुन, यानी कि फख्तुन का ऑप्शन इसके साथ आप मैच कर सकते हैं ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आप यहाँ पर मैच कर दीजिए। और बचता है पंगवाल्स, तो पंगल पंगवाल्स में रुस्ता तेबिया जो है एक मैरिज का टाइप आता है, इसको आप ऑप्शन ए पिठ चुख के साथ जो है वो मैच कर सकते हैं। तो आपका क्या सही आंसर आएगा, D C B A. D C B A देखेंगे अगर आप तो ऑप्शन ए आप बिल्कुल सही कर देंगे, ऑप्शन इस तरह से आप मिला सकते हैं। और बाकी मैंने मेन मेन आपको बता दिया है, यहाँ से ज़्यादा डिटेल में अब हम नहीं जाएंगे।
चल रहे हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छः के बाद क्वेश्चन नंबर छः है, यहाँ पर बोलते हैं in Vayu Purana the following tribe is said to be the inhabitants of Mahanand mountain. तो बोलते हैं कि वायु पुराण के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति महानंद पर्वत में पर्वत के वासी है, ये वर्णित किया गया है यहाँ पर। तो महानंद पर्वत के वासी माना जाता है किन्नौरा को, ऑप्शन डी किन्नौरा जो है वो सही आंसर है। इनको कहाँ के माना जाता है? वायु पुराण के अनुसार महानंद पर्वत के माना जाता है। पहला एक क्वेश्चन आपका ये क्लियर हुआ। दूसरा क्वेश्चन आप क्या ध्यान रखिए, दूसरा क्वेश्चन आप ध्यान रखिए कि किस पुराण के अकॉर्डिंग माना गया है, तो ये वायु पुराण के अकॉर्डिंग माना गया है, ये ध्यान रखिए। तो किन्नौरास की बात करें तो इनको खस, खसिया, खुरपा ये सब जो है कहा जाता है और इनके बीच में मैरिज के टाइप होते हैं। अभी मैरिज के टाइप हम डिस्कस कर ही रहे हैं तो इनके मैरिज के टाइप जानिए। दम चालीसम इनका मैरिज का टाइप होता है, ये लव मैरिज का टाइप होता है। जानेखंग इनके बीच में बहुत ही कॉमन टाइप की मैरिज होती है, तो जानेखंग इनकी मैरिज का टाइप होता है। और दरोस और एक दुबर होता है, दरोस दुबर, ये इनके बीच में मैरिज का टाइप होता है और ये फोर्सफुल की जाने वाली शादी है, ज़बरदस्ती शादी आप कह सकते हैं इसको, तो ये इनके बीच में मैरिज का टाइप है। और वायु पुराण का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना है। और कहाँ के वासी थे? महानंद पर्वत के वासी थे, तो यही क्वेश्चन बने यहाँ से, ध्यान रखिए। आगे बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र में पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में कितना भाग अनुसूचित क्षेत्र में आता है, यानी कि आपने बताना है कि कितना क्षेत्र जो है अनुसूचित क्षेत्र का मतलब हुआ, अनुसूचित क्षेत्र का मतलब हुआ शेड्यूल्ड एरिया, आपका जो पूरा एरिया है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, इसमें से कितना एरिया जो है वो शेड्यूल्ड है, अनुसूचित है। तो इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो तेईस हज़ार छः सौ पचपन स्क्वायर किलोमीटर जो है वो इसका सही आंसर होगा। इतना जो है ये शेड्यूल्ड एरिया इसका माना जाता है, तो ये शेड्यूल्ड माना जाता है, ये तो आपको पता चल गया। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश में पॉपुलेशन की, तो पॉपुलेशन हिमाचल प्रदेश की इस तरह से है कि 68 लाख अप्रॉक्सीमेटली जो है वो हिमाचल प्रदेश की पॉपुलेशन है एज पर 2011 सेंसस। परंतु आपको ये भी पता होना चाहिए कि कितना परसेंट एरिया जो है वो शेड्यूल कास्ट और कितना परसेंट एरिया जो है शेड्यूल ट्राइब के द्वारा कवर किया जाता है हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश में अगर हम बात करें शेड्यूल कास्ट कितना परसेंट एरिया कवर करती है, तो ये हिमाचल प्रदेश के पूरा हिमाचल प्रदेश के पूरे पॉपुलेशन का जो है एरिया नहीं पॉपुलेशन, पूरी पॉपुलेशन का 25.19% कवर करती है शेड्यूल कास्ट, ये आपने ध्यान रखना है। उसी तरह शेड्यूल ट्राइब की बात करें तो वो जो है वो 5.71% जो है वो कवर करती है 2011 की जनगणना के अनुसार। अभी 2011 की ही लेटेस्ट जनगणना हुई है, अभी जो होगी वो होगी, परंतु डाटा 2011 का ही अभी आपको ध्यान रखना है। पॉपुलेशन का है ये। और हिमाचल प्रदेश की एग्जैक्ट पॉपुलेशन अगर किसी एग्जाम में आपसे पूछ ली गई तो आप क्या लिखेंगे, sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two, ये जो है हिमाचल प्रदेश की एग्जैक्ट पॉपुलेशन है। और एरिया शेड्यूल्ड कितना है, twenty three thousand six hundred fifty five, और टोटल एरिया है fifty five thousand six hundred seventy three.
ये सब पता चला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट बोलते हैं which is the earliest earliest specimen of Nagara design found in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो नगर शैली में प्राचीनतम उदाहरण कौन सा है इनमें से मंदिरों का। अगर हम बात करें कि कौन सा नगाड़ा स्टाइल में बना है, कौन सा नगर स्टाइल में जो है वो बना हुआ है, तो इनमें से आप सही आंसर कर सकते हैं मसरूर टेम्पल, ऑप्शन डी सही आंसर है। ये मसरूर टेम्पल कहाँ पर पड़ते हैं? ये मसरूर रॉक का टेम्पल डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ते हैं। मसरूर टेम्पल को आपको पता होना चाहिए कि हिमाचल का एलोरा भी कहा जाता है, एलोरा ऑफ हिमालय हिमाचल कहा जाता है मसरूर रॉक का टेम्पल को। और अजंता कहा जाता है ताबो मोनेस्ट्री को, ये आपने ध्यान रखना है। और अभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि बछेश्वर महादेव का मंदिर कहाँ पर स्थित है? भजौरा में स्थित है। बैजनाथ में शिव टेम्पल है, तो पूछा जाए कि बैजनाथ किसके लिए फेमस है, तो लॉर्ड शिवा का टेम्पल यहाँ पर है, उसके लिए फेमस है। ये दो भाई थे आहुका और मानुका, उनके द्वारा जो था वो स्टेबलाइज करवाया गया था। ज्वालामुखी का मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? ज्वालामुखी का मंदिर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। और आपने ध्यान रखना है ज्वालामुखी मंदिर के बारे में कि अकबर ने जो था यहाँ पर सोने का चत्तर भी चढ़ाया था, वो भी ध्यान रखना है। और फिरोज शाह तुगलक ने जो था वो इसको बीसीज किया था, इसको लूटा था और इसकी किताबों को ट्रांसलेट करवा दिया था फारसी में, ये भी आपने ध्यान रखना है। तो ये सारे ऑप्शंस भी क्लियर हो गए, तो डाउट नहीं रहना चाहिए मन में। क्वेश्चन नंबर नाइन में बोलते हैं the Basohli school of painting came into prominence from the time of. तो बोलते हैं कि बसौली स्कूल की जो पेंटिंग थी वो किसके कार्य, किस राजा के कार्यकाल के दौरान जो था वो अस्तित्व में आई थी। तो ये बसौली के राजा थे राजा कृपाल, इनके कार्यकाल के दौरान आई थी। ऑप्शन ए राजा कृपाल जो है वो सही आंसर है, इनका नाम ध्यान रखिए। बसौली स्कूल पेंटिंग जो है ये हिमाचल प्रदेश की अर्लीस्ट नॉन पेंटिंग मानी जाती है, सबसे पुरानी मानी जाती है। राजा कृपाल का जो कार्यकाल था वो 1678 से लेकर 1694 के बीच में था और ये बसौली के राजा थे, ये पता लगा आपको। और कांगड़ा की पेंटिंग्स का आपको पता है कि कांगड़ा की पेंटिंग जो है वो किस थीम के ऊपर डेडिकेटेड है, तो ये लॉर्ड कृष्णा और लॉर्ड राधा के ऊपर जो है वो डेडिकेटेड है। लॉर्ड कृष्णा और राधा के ऊपर जो है डेडिकेटेड है। और इनकी जड़ें मानी जाती हैं कि ये गुलेर पेंटिंग से जो है वो ओरिजिनेट जो है वो हुई है, ये आप ध्यान रखिए। और राजा संसार चंद जो थे इन्होंने कांगड़ा कलम को जो था वो शरण दी थी अपने कार्यकाल के दौरान जब ये हुआ करते थे यहाँ के राजा, तो ये भी साथ में ध्यान रखिए, जोड़ लीजिए सारे क्वेश्चंस, इतना ही ध्यान रखना है। चंबा पेंटिंग्स की भी बात कर ही लेते हैं, खैर जब बात हो रही है तो चंबा पेंटिंग जो था वो चंबा के राजा, आपने ध्यान रखना है कि चंबा के राजा उदय सिंह हुआ करते थे, इनके कार्यकाल के दौरान जो था वो चंबा पेंटिंग और इस, फली फूली थी, ये आप कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में बोलते हैं कि which of the following national park sanctuaries of Himachal Pradesh occupied one thousand one hundred seventy one square kilometre of area. बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश का कौन सा ऐसा रीजन है जो one thousand one hundred seventy one square kilometre area जो है वो कवर करता है। देखो क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, क्वेश्चन नंबर टेन का option B greater Himalayan national park सही आंसर होगा।
ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क जो है वो हिमाचल प्रदेश का ऐसा सेंचुरी है, ऐसा रीजन है जो कितना एरिया कवर करता है, एक हज़ार एक सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर एरिया कवर करता है। तो ये आपको पता चला। ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क की बात करें तो इसको, इसको जो है यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल किया जा चुका है। पहले आपने ध्यान रखना है कि ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क कुल्लू में स्थित है। दूसरा आपने ध्यान रखना है कि इसको दो हज़ार चौदह में जो था यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया था। तीसरा आपने ध्यान रखना है कि नाइनटीन एटी फोर में इसको स्थापित किया गया था। और चौथा आपने ध्यान रखना है कि नाइनटीन नाइन्टी नाइन में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। बस यही कॉमन क्वेश्चन है, परंतु सबसे बेसिक क्वेश्चन जो बनते हैं वो एक बनता है कि ये कहाँ पर स्थित है, कुल्लू में स्थित है। दूसरा बनता है कि इसको कब यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया, दो हज़ार चौदह में किया गया। और कुल्लू में कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी स्थित हैं। कुल्लू की वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज एक बार जान लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुल्लू में जो है एक तो आपकी मनाली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ जाती है, कुल्लू में आपकी कायस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ जाती है, कुल्लू में आपकी कमर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ जाती है, कुल्लू में अपनी कोखान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ जाती है और कुल्लू में आपकी सैंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है वो आ जाती हैं। तो ये सारी इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं डिस्ट्रिक्ट कुल्लू की, ये आप ध्यान रखेंगे। दूसरा आप ध्यान रखेंगे कि अगर आप TELEGRAM पर अभी भी नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM पर जुड़ने के लिए अपना TELEGRAM ओपन करना, वहाँ से सर्च करना इस तरह से at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर बाईस हज़ार चार पाँच सौ से अधिक लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं। और HPGK के लिए हमारा यही इनिशिएटिव चलेगा अगर आप लोगों का रिस्पांस अच्छा मिलता है, और कोशिश करेंगे कि आपका एग्ज़ाम अभी जैसा भी हुआ हो परंतु आगे आ-, आने वाले एग्ज़ाम आपके अच्छे हों, उसके लिए हम एक अच्छी कोशिश करेंगे, अच्छी प्रैक्टिस करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। तो that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.